हेलो साथियों, welcome to Exampur. Exampur में आप सभी का स्वागत है। साथी आ जाएंगे सभी। आज हम लोग बात करेंगे यूपीएसआई के एग्जाम पैटर्न और उसके सिलेबस पर। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि हम अभी से यूपीएसआई की तैयारी क्यों करा रहे हैं। देखो, पिछले साल आपकी यूपीएसआई की भर्ती होके गई है, नौ हज़ार पाँच सौ की भर्ती थी। उसके बाद उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने खुद कहा है कि तीन हज़ार पदों का अधियाचन हमने उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति बोर्ड को दे दिया है। अब पुलिस प्रोन्नति बोर्ड से जब पत्रकार वार्ता में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि इसका विज्ञापन बहुत जल्द प्रकाशित कर दिया जाएगा, बहुत जल्द आ जाएगा। इसमें आपके यूपी कांस्टेबल के पद भी आने हैं और यूपीएसआई के पद भी आने हैं, लेकिन फिक्स डेट क्या होगी ये किसी को नहीं पता, मुझे भी नहीं पता और किसी को भी नहीं पता। लेकिन मुझे लगता है दो हज़ार तेईस में आपके पेपर होंगे, हो जाएगा आपका दो हज़ार तेईस में ही पेपर। तो आप सभी साथी जो भी यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, जो भी यूपीएसआई के बारे में सोच रहे हैं, एक एक चीज हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। देखो, यूपीएसआई में होता क्या है, एक इसमें लिखित परीक्षा होती है और एक ही लिखित परीक्षा होती है, इसमें कोई मेंस नहीं होता है और कोई इसमें इंटरव्यू नहीं होता है। तो आपकी स्टेज फर्स्ट होती है लिखित परीक्षा, अर्थात आप अगर इस लिखित परीक्षा होती है, इसमें सिलेबस क्या होता है ये आगे आएंगे, पहले लिखित परीक्षा। स्टेज सेकंड इसमें होता है शारीरिक मानक परीक्षण और दस्तावेज सत्यापन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और इसमें तीसरा होता है आपका शारीरिक दक्षता परीक्षा और चौथा फिर आपका यहाँ पर चिकित्सा परीक्षा, मतलब मेडिकल। मेडिकल फाइनल होता है, लास्ट होता है, ठीक है। तो सबसे अब जो आपकी कट ऑफ निर्धारित होती है बेटा, वो लिखित परीक्षा पर ही होती है। हालांकि कट ऑफ दो बार बनती है, बल्कि तीन बार बनती है आपकी, है ना। पहले आप जब रिटन पास करेंगे, फिर फिर आप फिजिकल पास करेंगे, फिर मेडिकल पास करेंगे, है ना। क्योंकि मेडिकल में भी कुछ लोगों को फेल कर दिया जाता है, कुछ समस्या अगर है तो। तो आपकी कट ऑफ बनेगी इसी नंबर पे जो आप लिखित परीक्षा में लाएंगे नंबर। तो सबसे मेन हो जाती है यहाँ पर लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा के बाद क्या होता है, है ना, ये आपने पैटर्न समझा कि किस प्रकार से आप लोग करते हैं। आवेदन कौन कर सकता है इसमें, तो बेटा आवेदन वही बच्चा कर सकता है जो आपका स्नातक पास है। कौन है? जो स्नातक पास है। स्नातक का मतलब होता है ग्रेजुएट पास बच्चा है। ग्रेजुएट पास का मतलब है कि अगर किसी ने बी एस सी की है, किसी ने बी ए किया है, किसी ने बी कॉम किया है, किसी ने बी सी ए किया है, बी बी ए किया है, बी टेक किया है, बी ई की है, है ना, कुछ भी अगर इनमें से डिग्री की है, कितने भी परसेंट मार्क्स हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज जो आपकी होती है इसमें इक्कीस से अट्ठाईस होती है, मतलब इक्कीस से कम वाले फॉर्म नहीं भर सकते और अट्ठाईस से ज्यादा वाले तब भर सकते हैं फॉर्म जब वो या तो ओ बी सी कैटेगरी के हों या फिर एस सी और एस टी कैटेगरी के हों। दस और जो आपके जनरल के लोग होते हैं, सामान्य लोग होते हैं, उनको यहां पर एज रिलैक्सेशन नहीं होता और उनकी मैक्सिमम एज अट्ठाईस साल होती है, उसके बाद वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते। पहली बात, एस सी एस टी आपके सामने यहां पर लिखा है, इस प्रकार से उनको एज रिलैक्सेशन मिलता है, तीन साल ओ बी सी और पांच साल आपका एस सी एस टी। आगे चलते हैं, है ना। ऊंचाई क्या होती है? ऊंचाई जो कांस्टेबल की होती है वही हाइट होती है। अनरिजर्व ओ बी सी वगैरह, है ना, आपकी ये हाइट होती है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, महिलाओं में एक सौ बावन सेंटीमीटर। जबकि अगर यही एस टी की बात करें तो कम हो जाती है, एक सौ साठ हो जाती है, जबकि महिलाओं की एक सौ सैंतालीस हो जाती है। छाती की बात करें तो पुरुषों में उन्यासी फुलाकर आपकी पांच सेंटीमीटर का विस्तार हो, महिलाओं के लिए नहीं होता, है ना। एस टी आपका सतहत्तर सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर का एक्सपेंशन हो, छाती में फुलाव हो, है ना। तो ये होता है इसका। फिर उसके बाद आपका सिलेबस, ये सबसे महत्वपूर्ण है, आपका सिलेबस सबसे महत्वपूर्ण है। सिलेबस को मैं समझाऊंगा। हिंदी, सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी का मतलब है आपकी हिंदी व्याकरण, पर्यायवाची, आपके अनेकार्थी, सम, समानार्थी, विलोम शब्द, रस, अलंकार, इनमें से भी सवाल आपके, समास, इनसे भी सवाल आपके पूछ लिए जाते हैं, वर्णमाला से सवाल आपके पूछ लिए जाते हैं। दूसरा आपका होता है संख्यात्मक और मानसिक क्षमता परीक्षण, है ना। संख्यात्मक और मानसिक क्षमता परीक्षण चालीस प्रश्न, और आपका क्या हो जाता है यहाँ पर, ये न्यूमेरिकल एबिलिटी होती है और ये आपका मेंटल एबिलिटी होती है। अर्थात कहने का मतलब यह है, ये दोनों सब्जेक्ट हैं, रीजनिंग और मैथ, है ना। क्या है बेटा? रीजनिंग और मैथ। न्यूमेरिकल एबिलिटी अर्थात आपका संख्यात्मक परीक्षण, मतलब जो जैसे परसेंटेज के सवाल हैं, प्रॉफिट एंड लॉस के सवाल हैं, अर्थमेटिक वाले सवाल, उसी प्रकार से आपकी मेंटल एबिलिटी मतलब एक तरह से रीजनिंग वाले सवाल। तो चालीस इसमें मैथ के होते हैं, चालीस इसमें रीजनिंग के होते हैं। प्रत्येक सवाल ढाई अंक का होता है, तो सौ सौ अंक के ये चार पोर्शन होते हैं, है ना, चार पोर्शन होते हैं। टोटल इसको करने के लिए चार घंटे का समय होता है, टोटल, सॉरी दो घंटे का, माफी चाहूंगा, दो घंटे का समय होता है टोटल। जिसमें आपका जो होता है यहाँ पर जो टोटल होता है वो चार सौ होता है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अब आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, अब सबसे ज्यादा मैं इस पर फोकस करूंगा कि बेटा जो जी एस वाला चालीस का पोर्शन है, चालीस प्रश्नों का, ये कैसे होता है। देखो चालीस में से पंद्रह सोलह से पंद्रह से सोलह सवाल आपके सीधे सीधे पॉलिटी और भारतीय संविधान के होते हैं ना, पॉलिटी और भारतीय संविधान के होते हैं। इसमें पांच सवाल आप लोग जोड़ के चलिएगा, I P C और सी आर पी सी मतलब मूल विधि और कानून के होते हैं, पांच प्रश्नों को आप लोग याद करेंगे, है ना। तो ये आपके इक्कीस से बाईस सवाल हो जाते हैं ऐसे करके। बाकी के आपके सत्रह अठारह सवाल आपका, इसमें से दो तीन सवाल आपके इतिहास के, दो तीन सवाल आपके हिस्ट्री हिस्ट्री पॉली जो आपका हिस्ट्री के बाद आपका जैसे ज्योग्राफी है, करंट अफेयर है आपका, करंट अफेयर का थोड़ा ज़्यादा रोल होता है, है ना। यू पी से पूछ लेता है सवाल, या फिर आपके स्टैटिक से सवाल पूछ लेता है, या फिर आपके इकोनॉमिक्स से सवाल पूछ लेता है। तो आपके ऐसे करके ये जी एस होता है। जी एस में सबसे ज़्यादा रोल होता है आपके पॉलिटी संविधान, क्योंकि पंद्रह चौदह सवाल सोलह सवाल तक हो सकते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है भैया आपके मूल विधि का, क्योंकि इन सवालों को जो बालक कर लेता है वो दूसरे बालकों से बहुत आगे निकल जाता है, क्योंकि इन सवालों को बालक छोड़ देते हैं। लेकिन अगर आप इन पर अभी से फोकस करके चलते हैं तो इन सवालों में आप बहुत अच्छा कर पाएंगे, बहुत शानदार कर पाएंगे। हमारे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने जी एस में चालीस में से अड़तीस, सैंतीस, छत्तीस, पैंतीस तक क्वेश्चन किए थे। ये बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में कि जी एस में यहां तक पहुंचना है ना, जी एस में यहां तक पहुंचना। लेकिन यहां तक पहुंचने के लिए आपको तपस्या के जैसे मेहनत करनी होती है, इस बात को भी याद रखिए। अभी से आपको शुरू करनी पड़ेगी मेहनत, और तब कहीं जाके आप यू पी एस आई के पेपर में कंफर्टेबल स्थिति में आप लोग पहुंच जाएंगे। पेपर भर्ती कब तक आएगी ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन जल्दी ही आएगी। हो सकता है फरवरी, मार्च, अप्रैल तक आपकी आ जाए। और जब भर्ती आती है उसके तीन चार पांच महीने में पेपर हो जाता है। उदाहरण के तौर पर आपके जून तक फॉर्म भरा गया था, जून दो हज़ार इक्कीस तक फॉर्म भरा गया था, लास्ट डेट जून दो हज़ार इक्कीस थी और पेपर की शुरुआत हुई थी बारह नवंबर को। तो तीन महीने के करीब, चार महीने का करीब अंतर था इसमें, चार से पांच महीने का अंतर। तो आपका मान लीजिए मार्च अप्रैल में अगर फॉर्म आ जाता है तो आपका पेपर भी सितंबर अक्टूबर में हो सकता है, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। चलिए ये बात आप लोग मेरी समझ गए। अब आप लोगों को बताऊंगा कि हिंदी का सिलेबस, जैसा कि मैंने आपको बहुत शॉर्ट में बताया था, इस प्रकार से वर्णमाला से लेकर ये सारी चीजें आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये हिंदी का सिलेबस, ये टॉपिक वही है जो उन्होंने बताया है बोर्ड में, या हमने जो पेपर देखे, हमारे पास तो सारे पेपर हैं, उनमें से जो हमने बनाया क्रॉस चेकिंग करके कि कहीं कोई ऐसा तो नहीं है कि नोटिफिकेशन में वो सिलेबस ना देते हो लेकिन यहाँ पे टॉपिक दे दे, हमने क्रॉस चेकिंग करके वो तैयार किया गया हमारा पूरा फॉर्मेट है, ठीक है। मैथमेटिक्स में आपके सवाल रहते हैं, ज्यादातर आपके अंकगणित के सवाल रहते हैं इसमें, रीजनिंग के आपके सवाल ये टॉपिक रहते हैं, है ना। और उसी प्रकार से आपके जनरल नॉलेज के कुछ ये सवाल, और बाकी मैंने बताई दिया आप लोगों को। इसके अलावा भारतीय राजनीति, भारतीय संविधान, भारतीय पॉलिटी से सवाल रहेंगे, I P C से सवाल रहेंगे, और ये टॉपिक आपके, ये टॉपिक वो लिखते हैं वो हम आप लोगों के सामने बता रहे हैं। अब इसके डिटेल में जाते हैं, अंदर जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें इनमें तो सामान्य सवाल रहते हैं, इन टॉपिक से तो सामान्य सवाल, लेकिन भारतीय राजनीति से बहुत डीप सवाल रहते हैं और पंद्रह सोलह के आसपास सवाल रहते हैं। भारतीय मूल विधि जो आपकी है इससे पांच से छह सवाल रहते हैं और इसको विस्तार से पढ़ना होता है यू पी एस आई को पास करने के लिए। ये सिलेबस देखने पर आपको लग सकता है कि किसी वनडे एग्जाम की तरह है, लेकिन ये जो पार्ट है बीस इक्कीस सवालों का, ये वनडे एग्जाम की तरह नहीं होता। इसके लिए लॉजिकल सोचना पड़ता है, समझना पड़ता है और उसे याद करना पड़ता है, है ना। तो यहां पर थोड़ी सी दिक्कतें बालकों को आती हैं, ये आप लोग समझ गए। उसी प्रकार से आपके बेसिक लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन के मुद्दे हैं, यहाँ पर ये डिटेल में बताया गया, आप लोग देख सकते हैं। रीजनिंग के टॉपिक इंग्लिश में हमने लिख दिए हैं, मेंटल एप्टीट्यूड टेस्ट आपके ये हैं, इंटेलिजेंस ये सब लिखते हैं, वो किस प्रकार से भी हम लोग यहाँ पर सवाल आप लोगों से पूछेंगे, है ना, सवाल आप लोगों से पूछेंगे। तो मैं बस आपको यही कहना चाहूंगा कि इसकी एक रिटन परीक्षा होगी, रिटन के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद आपका फिजिकल होता है। फिजिकल में आपको दौड़ लगानी होती है, दौड़ कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ऐसा नहीं है कि आप दौड़ नहीं लगा पाओगे, बहुत सिंपल होती है। आप रिटर्न पर फोकस करिए। अगर आपकी हाइट एक अड़सठ से एक सौ अड़सठ से ज़्यादा है ना, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर से ज़्यादा अगर आपकी हाइट है तो आप फोकस करिएगा अपने रिटन टेस्ट पर, और आप अपनी मैथ को, रीजनिंग को, जी एस को, हिंदी को मजबूत करिए और लग जाइए आप लोग अभी से, है ना। आपको बता दूं कि आज आज अगर आप लोग इसकी तैयारी आज शुरू करते हैं, मतलब अगर आप उड़ान बैच से आज जुड़ते हैं तो इकतीस दिसंबर तक ये ऑफर आपका पाँच सौ निन्यानवे में है। कितने में है? इकतीस दिसंबर तक ये ऑफर आपका पाँच सौ निन्यानवे में है। तो आप सभी साथी हमारे पाँच सौ निन्यानवे में इस कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं, उड़ान बैच। ये हमने बच्चों को इस बार बहुत सस्ता दिया कि यूपीएसआई का चलो जो बच्चे अभी से तैयारी शुरू करना चाहते हैं वो जुड़ सकें, क्योंकि अब जो पहले से तैयारी शुरू करते हैं वो जेन्युइन बच्चे होते हैं। लास्ट में एक महीना पहले कोई आए, आपको लगता है वो सिलेक्शन लेगा, या दो महीना पहले नहीं हमें भी तैयारी करनी है, वो सिलेक्शन नहीं लेता है बेटा। वो फॉर्म भरता है घर वालों के दबाव में, घर वाले उससे पैसे देते हैं कि चल पढ़ाई तैयारी कर, तो वो कहता है कि हाँ देखो तैयारी कर तो रहा हूँ। तो बच्चा सिर्फ फॉर्म भरता है घर वालों के दबाव में और तैयारी करता है घर वालों के दबाव में, उसका उद्देश्य नहीं होता सिलेक्शन लेना। जो बच्चा छः सात आठ महीना पहले से कम से कम तैयारी करता है बेटा, तब कहीं जाकर उसका सिलेक्शन हो पाता है। आठ सात महीने आपको तैयारी के लिए चाहिए होते हैं। तो आप सभी से कहूंगा कि हमारे उड़ान बैच के साथ आप लोग जुड़ सकते हैं। अगर बढ़िया से एकदम क्वालिटी एजुकेशन और बढ़िया से बढ़िया तरीके से आप लोग अगर पढ़ना चाहते हैं, हमारी सभी धुरंधर टीम इसमें है। मैं आप लोगों को एक बार बता देता हूं कि कौन कौन इस टीम में शामिल है। अगर हम लोग इस टीम की बात करें तो आपके विवेक सर हिंदी पढ़ा रहे हैं, मूल विधि विवेक सर पढ़ा रहे हैं, रीजनिंग आपके दीपक सर पढ़ा रहे हैं, पुलकित सर पढ़ा रहे हैं, मोहित सर आपको मैथ पढ़ा रहे हैं, मैं और वेद सर आपको पॉलिटी पढ़ा रहे हैं, सुरेश सर आपको हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, ज्योग्राफी आपको आरुषि मैम, इकोनॉमिक्स आपको अंकेश सर और संजीत सर आपको करंट अफेयर पढ़ा रहे हैं। तो ये आपकी धुरंधरों की टीम है। टीम बहुत शानदार है, बहुत ज़बरदस्त, बहुत अनुभवी टीम है और आप मज़ा आ जाएगा सीरियसली, ठीक है। गुरुजी कल लिया है, हाँ, तो जिन बच्चों ने नहीं लिया है वो बच्चे भी इसके साथ जुड़ जाएंगे बेटा, क्योंकि कल से ये नौ सौ निन्यानवे का हो जाएगा। और ये आप, मैं आपसे शर्त लगा सकता हूँ, कल भी आपसे मुलाकात होगी शाम को छः बजे कि कोर्स आपको महंगा मिलेगा पक्का, है ना। तो आप मत कहना फिर सर आपने तो हमें बताया नहीं था, तो अभी से बता देता हूँ बेटा, ये नौ सौ निन्यानवे का हो जाएगा, क्योंकि आपकी मंडे से क्लास शुरू हो रही है तीन तारीख से, ठीक है। तो तीन तारीख से आपकी यहाँ पर क्लास भी शुरू हो जाएंगी और आपका ये कोर्स भी महंगा हो जाएगा। मंडे नहीं, हाँ मंडे नहीं है, ट्यूसडे है तीन तारीख का, तो ट्यूसडे से आपकी क्लास शुरू हो रही है, ठीक है। स्टैटिक आपका करंट अफेयर में ही हम लोग कवर कराएंगे। तो बाकी सभी टीचर्स हैं, सभी अपने अपने सब्जेक्ट के धुरंधर इसमें लगे हैं। तो आप सभी साथियों से निवेदन है कि आप लोग बैच के साथ अवश्य जुड़ जाएंगे। बाकी शुक्रिया आप सभी का, thank you, जय हिंद, जय भारत, thank you. Bihar वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं, बिल्कुल पूरे हिंदुस्तान के कहीं के भी बच्चे फॉर्म फिल कर सकते हैं। यूपीएसआई हो, यूपी कांस्टेबल हो, पीईटी हो, यूपी का कोई भी एग्जाम पूरे देश के रहने वाले लोग दे सकते हैं। सिर्फ भारत का नागरिक होना आवश्यक होता है।